नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं दिव्यांशु। बड़ी खबर आ रही है राजधानी पटना से, जहां KK Pathak के शिक्षकों को CM Nitish कुमार ने बड़ी राहत दी है। जी हां, Eid और Ramnavmi पर छुट्टी रहेगी शिक्षकों की। CM Nitish ने कहा है कि छुट्टी देना पड़ेगा। जी हां, जारी सूचना के अनुसार शिक्षा विभाग अंतर्गत शैक्षणिक संस्थानों में प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे शिक्षकों को आने वाले Eid एवं Ramnavmi के दौरान असहजता को देखते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस पर संज्ञान लिया है। दिनांक 10 और 11 अप्रैल 2024 को Eid और 17 अप्रैल 2024 को Ramnavmi के अवसर पर अवकाश घोषित किया गया है। जी हां, बिहार शिक्षा विभाग इन दिनों सरकारी छुट्टियों को लेकर सुर्खियों में रहा है। होली में एक से पांच कक्षा तक के शिक्षकों की ट्रेनिंग दी गई। वहीं अब Eid और Ramnavmi की छुट्टी को लेकर भी विवाद चल रहा था। इस दिन भी छुट्टी को लेकर संशय बन गया था। इस पर अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक्शन लिया है। उन्होंने 10 और 11 अप्रैल को Eid एवं 17 अप्रैल को Ramnavmi के अवसर पर घोषित अवकाश को बरकरार रखने के आदेश दिए हैं। इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। जारी सूचना के अनुसार शिक्षा विभाग अंतर्गत शैक्षणिक संस्थानों में प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे शिक्षकों को आने वाले Eid एवं Ramnavmi के दौरान असहजता को देखते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस पर संज्ञान लिया है। दिनांक 10 और 11 अप्रैल 2024 को Eid और 17 अप्रैल 2024 को Ramnavmi के अवसर पर अवकाश घोषित किया गया है। प्रशिक्षण कार्यक्रम में अन्य किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं किया गया है। जी हां, CM Nitish ने प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे शिक्षकों को Eid एवं Ramnavmi की छुट्टी तो दे दी है, लेकिन और कोई बदलाव कार्यक्रम में नहीं किया गया है। जी हां, यह स्पष्ट आपको कर देता हूं, सिर्फ Eid की छुट्टी मिली है और Ramnavmi की छुट्टी मिली है, जिस पर काफी विवाद हो रहा था। कहा जा रहा था कि KK Pathak मान ही नहीं रहे हैं, छुट्टी नहीं देना चाहते शिक्षकों को। गर्मी छुट्टी को लेकर भी विवाद हो रहा है कि समय से पहले गर्मी छुट्टी दे रहे, दिया जा रहा है शिक्षकों को, इस पर भी विवाद हो रहा है। हालांकि इस पर कोई अभी, अ, संज्ञान नहीं लिया गया है, लेकिन जो Eid पर जो छुट्टी काटी गई थी और Ramnavmi पर जो छुट्टी नहीं मिल रही थी, अब उस पर संशय की स्थिति खत्म हो गई है। CM Nitish कुमार ने संज्ञान लिया है और छुट्टी को बरकरार रखा है। जी हां, Eid और Ramnavmi पर छुट्टी रहेगी शिक्षकों की, ये नीतीश कुमार ने संज्ञान लेकर आज ऐलान कर दिया। शिक्षा विभाग ने लेटर जारी किया है जिसमें साफ तौर पर कहा गया है कि छुट्टी को बरकरार रखा जाएगा।
हालांकि CM Nitish ने इससे पहले भी टाइमिंग को लेकर बयान दिया था, उस पर तो कुछ हुआ नहीं, लेकिन इस बार लगता है कि CM Nitish की बात को शिक्षा विभाग मान लेगी, KK Pathak मान लेंगे। लेकिन ऐसा भी देखा गया है कि जब कोई मुद्दा मीडिया में उछलता है, जब उसका उस पर विवाद होता है, उसका विरोध होता है, तब तो KK Pathak अड़ जाते हैं बिल्कुल कि मैंने जो कह दिया वो ब्रह्म वाक्य है, वो नहीं बदल सकता। लेकिन इस पर अब लगता है कि KK Pathak बैकफुट पर आए हैं। CM Nitish ने कह दिया है कि छुट्टी मिलेगी Eid और Ramnavmi पर। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम अपडेट्स आपको हम देते रहेंगे। बने रहें darsh news के साथ।